नमस्कार दोस्तों, कई महीने उबाद सुप्रीम कौट ने एक ऐसा सुप्रीम फैसला दिया है जिससे नफरती चिंटूओं के मुँपर जोरदार तरीके का तमाच्वा लगा है सुप्रीम कौट ने आज सुप्रीम फैसला सुनाते हुए मुफ्ती सल्मान अजहरी को रिहा करने का आदेश दे दिया है यही नहीं मुफ्ती सल्मान अजहरी को फौरण रिहा करने का आदेश दिया है यह वही मुफ्ती सल्मान अजहरी है जिनके बयान को आधार बना कर इनको लंबे समय से जेल में रखा गया वैसे नफरती चिंटूओं के एक से बढ़कर एक बयान है जहाँ पर मारने काटने और एक धर्म को खास धर्म जो इसलाम धर्म है उसको लेकर लगातार टार्गेट किया जाता है इस पर कोई आक्शन नहीं होता यतिनर सिम्मानंद को ले पाक के खलाफ किस तरीके का बिवादित अपत्ती जड़क बयान दिया उसके बाद क्या हुआ कुछ हुआ आपको दिखा कि कुछ हुआ हो कोई खबर आ रही हो कि उसके खलाफ कोई आक्शन लिया गया हो यूए पी एन ऐसे जैसी कोई धाराएं लगा दी गई हो ना भी या इन फाक्ट गाजयाबाद पुलिस कह रही है कि हमें तो उसके बारे में पता ही नहीं है कि वो कहा है किधर चला गया है अब आप सोचिए कि ऐसे लोगों के बारे में पता नहीं है जो नफरत का बयान दे दे करके खुद कहां से कहां चले जाते हैं कितना घटिया घटिया ब सर सोशल मिर्या के माध्यम से वीडियो बनाकर ऐसी गंदी और वाहियात बाते करते वे नजर आते हैं लेकिन इन पर कारवाई के नाम पर नील बटा सनाटा जीरो जीरो बड़ावाला लड़ू पकड़ा दिया जाता है कि वहीं इनके उपर नहीं कारवाई होगी उर्दू ना मुफ्ती सल्मान अजरी के खलाव जो कारवाई हुई वो देश ने देखा उनके खलाव हजारों लाखों लोग सडकों पर उत्रे उनकी रिहाई को लेकर और अब यह मामला कई महीनों से कोट का चक्कर लगा रहा था लेकिन आज सुप्रीम कौट ने जो फैस्ता दिया उसस मुफ्ती सल्मान अजरी के चाहने वाले उनके लोग जो हैं जो उनको पसंद करते जो उनकी बातों को फॉलो करते हैं उनके बीट खुशी की लेहर दिखाई दे रही और कहा जा रहा है कि सुप्रीम कौट ने वाकई सुप्रीम फैस्ता सुनाते हुए इंसाफ और आ रही है मैं सबसे पहले आपको यह बताओ अश्राफ हुसैन नाम की यूजर पत्रकार इंडिपेंडेंडेंट वो लिखते हैं लंगलिल्ला खबर आ रही है कि मुफ्ती सल्मान अजहरी साहब को सुप्रीम कौट ने रिहा करने के निर्देश दे दिये हैं यानि कि उनके की खबर जो है वो आ गई है कि इनको रिहा फॉरन किया जाना चाहिए इनको जेल में क्यों रखा गया है जुबैर नाम की यूजर उन्होंने लिखा कि मुबारक हो आज जुमे के दिन बड़ी खुश खबरी दस महीने बाद मुफ्ती सल्मान अजहरी को बेल मिल गई है शेर कि इसको ललकारने या किसी फ़ूटा सीधा गलत बोरने का क्या मतलब है वह अगर कि त्साप सीधी सी बात है कि आपने अगर गलती की है तो आप उसकी सजा आपको मिलेगी जाए आप गलत सजा काच रहा है या आपके उपर सई सजा लगी है लेकिन उपर वाले का inसाफ को कर रहता है तो यह सब करने की जरूरत नहीं है कि अगर कुसी इसे कि नफरत का नफरत नहीं हो सकता है इंसानियत होता है और इसलाम धर्म में यही कहा गया और बाकी सभी धर्मों में यही कहा गया कि नफरत से कुछ भी नहीं जीता जा सकता है चाहे वो हिंदु धर्म हो या मुसल्मान धर्म या सिक्ष हो या इसाई हो या कोई भी धर्म और किसी भी धर्म के भगवान ने ये नहीं काय कि आप दूसरों के धर्म के खिलाफ अनाफ शनाफ बोलें दूसरों के धर्म के खिलाफ अंगरल बाते करके आप महान बन जाए नहीं सब धर्मों का आप सम्मान किजिए आप जैसा अपने धर्म का सम्मान करते हैं वैसे दूसरों के धर्म का भी सम्मान करना सीखिए गलत उल जलूल बाते बोलने से बचिए इसे करकर सिर्फ और सिर्फ आप अपने आपको नीचा दिखा सकते हैं बाकि कुछ नहीं आगया सदुद्दीन ओवैसी प्राउडी पेश से का जा रहा है कि शेरे हिंद मुप्ती सल्मान अजरी साहब को दस महीने बाद सुप्रीम कौर्ट में जमानत मिल गई है जमानत मिलने के बाद मुस्लिम समुदाई में खुशी के लैर नजर आ रही है आदिल नाम के की उज़र है वो लिखते हैं मुप्ती सल्मान अजरी को सुप्रीम कौर्ट ने रिलिस करने का आदेश दे दिया है मुप्ती सल्मान अजरी साहब को गुजराज पुलिस ने तीन मामलों में पहले ही जमानत मिल चुकी थी लेकिन वो पिश्वे 10 महीने से P.A.S.A. Act के तहट जेल में थे सुप्रीम कौर्ट ने P.A.S.A. के तहट नजरबंदी को रद कर दिया और 10 महीने बाद मुप्ती सल्मान अजरी को आज बडोदरा जेल से रिहा करने का आदेश दे दिया है साफतर पर कहा गया है कि बडोदरा जेल से उन्हें रिहाई दी जानी चाहिए तो इस वक्त सोशल मीरिया पर हर कोई मुप्ती सल्मान अजरी को लेकर लिख रहे हैं बोल रहे हैं कि कैसे मुप्ती सल्मान अजरी की आज जीत हुई है और जो नफरती चिंटू हैं उन नफरती चिंटू की बहुत बड़ी हार हुई है दोस्तो इस पूरे रिपोज को लेकर आप क्या सोचते हैं आपकी क्या प्रतिकिरिया हैं में कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा साथी साथ दोस्तो अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब में ही किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजी और जोईन करना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तो आप हमारा चैनल जाद से जादा जोईन करे ताकि हमारी आज़ाद पत्रकारिता को बल मिलता र